सबसे पहले तो मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बता दूं, जैसे कि मैंने आपको टेलीग्राम पे मैसेज भी किया था, एक वीडियो में भी बताया था कि अब आपको यहां से केवल यूपी स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग अपडेट्स मिलेगी। अगर आपको bteup के अपडेट चाहिए तो इसके लिए आप Uttar Pradesh polytechnic YouTube channel को और टेलीग्राम चैनल को जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका डायरेक्ट लिंक मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और इस वीडियो में देखिए हम इसके आपके एग्जाम को लेकर के जो latest news है इसके बारे में बात करेंगे कि आपके एग्जाम की स्थिति क्या है, क्या वाकई में फरवरी में आपके एग्जाम की स्थिति जाने वाली है, नहीं है कि आपके एग्जाम की डेट जाने वाली है। इसके अलावा आपके रीचेक का रिजल्ट, जिन बच्चों का रीचेक का रिजल्ट, रिजल्ट जारी नहीं हुआ है, डिक्लेयर सून दिखा रहा है, उनका रिजल्ट कब तक आएगा, क्यों उनका रिजल्ट रोका गया है, क्या समस्या आ रही है कि उनका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हो पा रहा है। तो जैसा कि यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा, अजीत कुमार मिश्र जी जो सचिव है आपके bteup के, उनके द्वारा ये सारी चीज़ें कही गई हैं। और क्या सारी चीज़ें हैं, क्यों आखिर इतना डिले हो रहा है, थोड़ा सा वीडियो को ध्यान से देखेंगे, सारी चीज़ों को समझ लेंगे। और Uttar Pradesh polytechnic YouTube channel को जाकर के सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, जिसका डायरेक्ट लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, ठीक है। इसके अलावा एक और जो चीज़ है, यहाँ पे मैंने Uttar Pradesh polytechnic Telegram channel के माध्यम से वहाँ पे सेंड भी किया था, आपको ये जाकर के पढ़ लेंगे कि कोर्स पूरा नहीं, पॉलिटेक्निक परीक्षाएं पीछे हटी। और यहाँ पे एक चीज़ दी हुई है कि चूंकि ये जो न्यूज़ थी बड़ौत से थी, कोई शहर है वहाँ से थी। अब चूंकि हम लोग जो न्यूज़ वगैरह पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर वगैरह, वो लखनऊ की या फिर कानपुर की पढ़ते हैं, अपने यहाँ के पढ़ते हैं। तो यहाँ पे दिख रहा होगा एक पॉलिटेक्निक की वार्षिक परीक्षा को फिलहाल पीछे हटा दिया गया है। यहाँ पे वार्षिक था तो इसमें कुछ डाटा गड़बड़ थे, तो लग रही थी कि ये न्यूज़ पुरानी है, ऑफिशियल न्यूज़ है, ठीक है। बड़ौत से ये न्यूज़ जारी हुई है। और यहाँ पे इसमें ये बताया जा रहा है कि अब जो फरवरी की शुरुआत में, यानी कि अब फरवरी की शुरुआत में परीक्षा होने की संभावना जताई जा रही है। यानी कि ये कन्फर्म नहीं है कि हाँ फरवरी में जाएंगे, लेकिन ऐसी स्थिति लग रही है कि हाँ ये हो सकता है कि आपका एग्जाम फरवरी में चला जाए या फिर जनवरी के एकदम लास्ट तक चला जाए, इसलिए कि काफ़ी सारी यहाँ पे प्रॉब्लम्स है। तो इसको पूरा मैं टेलीग्राम पे ऑलरेडी मैंने सेंड कर दिया है, उसको जाकर के पढ़ लेंगे। अब जो एक और latest news आई है इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, और ये न्यूज़ कब की है, 27 दिसंबर 2023 दस बज के चौंतीस मिनट पीएम की ये कहिए कि ऑफिशियल न्यूज है। और इसमें कहा क्या गया है कि पॉलिटेक्निक परीक्षा परिणाम में फंसा पेंच, उनचास हजार उत्तर पुस्तिकाओं की हो रही विभागीय जांच, जनवरी में होंगी सेमेस्टर परीक्षा। यहाँ पे जनवरी में होंगी सेमेस्टर परीक्षाएं। अब देखिए इसमें एक और चीज़ यहाँ पे कही जा रही है, देखिए यहाँ पे पॉलिटेक्निक परीक्षा का परिणाम अटकने से छात्रों के सामने गंभीर समस्या खड़ी हो गई है। प्राविधिक शिक्षा परिषद नवंबर में तैयार रिजल्ट दिसंबर में जारी नहीं कर पा रहा है। ऐसे में उनचास हजार उत्तर पुस्तिकाओं के रिजल्ट फंसा हुआ है, मतलब उत्तर पुस्तिकाओं का रिजल्ट फंसा हुआ है। ऐसे परीक्षकों के पुनर्मूल्यांकन के बाद उत्तर पुस्तिकाओं की हो रही विभागीय जांच के चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक चीज आ रही है, मान लीजिए कि आपकी कॉपी जो चेक हुई, जिन बच्चों का रिचेक का रिजल्ट रुका हुआ है, तो आपके नंबर बढ़ा दिए गए। अब नंबर बढ़ा दिए गए, जैसा कि मैंने आपको पिछली दो तीन वीडियो में भी कहा था कि अब थोड़ा सा बोर्ड सख्त हो गया है, जैसे कि बच्चे कॉपी में मोबाइल नंबर वगैरह लिख दे रहे थे या फिर कुछ पैसे वगैरह रख दे रहे थे, तो इस तरीके की चीज़ें न्यूज़पेपर में आ रही थी, बोर्ड को बुरा लगा। तो अब जिन बच्चों का नंबर बढ़ा है रीचेक में, वो फिर दोबारा उनकी विभागीय के लिए कि विभाग एक बैठाया है कि हाँ यही यही टीचर मेन मेन टीचर के लिए कि अलग से टीचर, वो एक तरीके से विभाग की के लिए कि वहाँ पर जाँच चल रही है कि हाँ इनका नंबर बढ़ा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने इसने मोबाइल नंबर लिखा था, आपने पैसा लेकर के नंबर बढ़ाया है, कहीं ऐसा तो नहीं इन्होंने मतलब पैसा वगैरह रखा था या फिर कुछ और चीज़ें लिख दी थी या फिर कुछ इमोशनल चीज़ें या फिर कुछ लिखी लिखा ही ना हो इसने, आपने ऐसे ही बस नंबर जल्दी जल्दी में चेक करके दे दिया हो। तो इन सारी चीज़ों की विभागीय जांच बैठाई गई है। और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये सारी चीज़ें मैं आपको टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा, बस मेन पॉइंट्स देख लीजिए और मैं आपको इसकी सहायता से समझा दे रहा हूँ, ठीक है।
अध्यक्ष ने पुनर्मूल्यांकन की कॉपियों की जांच के लिए टीम गठित की चल रही है, मतलब कि अभी जांच चल रही है और टीम गठित कर दी है। जैसा कि आपने पीछे भी देखा होगा कि ये सारी चीज़ें क्या हो रही थी, मतलब कि काफ़ी सारे बहुत बच्चे मोबाइल नंबर वगैरह लिख देते थे और फ़ोन आता था, पैसे की मांग हो रही थी, न्यूज़ में सारी चीज़ें फैल गई थी। तो इसको लेकर के फिर से जिन बच्चों का नंबर ज़्यादा बढ़ा है, मतलब ज़्यादा मतलब क्या है कि मान लीजिए कि आठ था, पाँच था, नंबर सत्रह, बीस, पच्चीस ऐसे करके हो गया है, तो उनकी कॉपियाँ फिर से जाँच हो रही है और उन्हीं का रिजल्ट रोका गया है। और यहाँ पे सेमेस्टर परीक्षाओं को लेकर अभी कोई तैयारी नहीं है और जनवरी में परीक्षाएँ कराई जाएंगी। जाहिर सी बात है, आपको भी मालूम है कि ना सेंटर लिस्ट के बारे में कोई अपडेट है, ना आपका टाइम टेबल आया है। और जब भी आपका टाइम टेबल आएगा, मान लीजिए कि आपका एग्जाम कि बीस जनवरी से होता है, तो जब भी आपका टाइम टेबल आएगा तो उस एग्जाम की डेट के दस दिन पंद्रह दिन पहले आ जाएगा। दस दिन तो कंफर्म है कि हाँ दस दिन पहले, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मान के चलिए कि दस दिन पहले आएगा। अगर आपका एग्जाम बीस से बीस से होता है तो दस तक आ जाएगा। और जब आपका रीचेक का रिजल्ट जब तक क्लियर नहीं होगा तब तक एग्जाम की स्थिति क्लियर नहीं होगी। एग्जाम को लेकर अभी बोर्ड में भी संशय बना हुआ है। जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में कहा था कि मान लीजिए कि बोर्ड क्या करे कि आपका एग्जाम की डेट दे दिया, पता चले कि रीचेक के रिजल्ट की कॉपी अभी मतलब रीचेक का रिजल्ट आए ही ना, कॉपी अभी जाँच होती रह जाए, तो फिर से उसको date, date को एक्सटेंड करना पड़ेगा। तो पहले रीचेक की चीज़ों को देख रहा है कि हाँ रीचेक का जो स्थिति है उसको क्लियर कर दिया जाए, उसके बाद से कर लीजिए कि अब देखिए यहाँ पे रोका किसका गया है, जिनके बढ़े नंबर उनके रोके गए रिजल्ट। यानी कि अगर आपका नंबर वगैरह नहीं बढ़ा था, आपने रीचेक का रिजल्ट देख लिया अपना, तो एक दो नंबर बढ़े होंगे या फिर वो भी वो भी नहीं बढ़े होंगे। जिनका बढ़ गया है उनका रोका गया है, और उनका इसलिए रोका गया है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि बच्चे ने मोबाइल नंबर कॉपी में लिखा था, एग्जामिनर ने पैसे लेकर के पैसे मांग करके उसका नंबर बढ़ा दिया हो, या फिर किसी गलत तरीके से उसका नंबर बढ़ा दिया हो। इसके लिए जिन बच्चों का रीचेक का रिजल्ट रुका हुआ है वो इसीलिए रुका हुआ है कि आपके नंबर कुछ बढ़े हैं, अब ज़्यादा बढ़े हों कम बढ़े हों, कैसे आपकी कॉपी चेक हुई है। तो इसीलिए कह लीजिए कि आपके जो सचिव हैं उन विभाग में एक टीम का गठन किया है और उनको दे दी है कॉपी जांच करने के लिए, आप जांच कीजिए, देखिए इसमें सारी चीज़ों को। और इसीलिए इस बार इतना डिले हो रहा है, लगभग लगभग आपके कई महीने, लगभग तीन महीने होने को हैं और अभी तक आपका रीचेक का रिजल्ट नहीं आया है। तो ये सारी समस्याएं इसीलिए आ रही है, ठीक है। तो आपकी एग्जाम की स्थिति क्या रहने वाली है, जैसे कि मैंने आपको बताया भी है कि आपकी एग्जाम की स्थिति अभी जनवरी के आप बीच में मान लीजिए कि हाँ पंद्रह, ये नहीं कि हाँ आप सात से, चूंकि आप सात से होना होता तो अभी तक सारी चीज़ आ गई होती, मान के चल सकते हैं अभी बीच में मान के चलिए। ये नहीं कि अब कहने का मतलब है कि हाँ फरवरी में जाएंगे तो आप फरवरी लेकर के चले, अब पता चले कि आप पढ़ाई वढ़ाई छोड़ दे, घर घूमने चले जाएँ और पता चले कि बाद में जनवरी के बीच में ही हो जाए। तो आप जनवरी के बीच में मान के चलिए, अभी फिलहाल में जनवरी के बीच में आपके एग्जाम होने वाले हैं। जैसे कि मैंने आपको जब सत्ताईस से होने वाला था तो कहा था कि आप मान के चलिए कि सत्ताईस से होने वाले हैं, भले ना हो तो आपकी तैयारी कम से कम कंप्लीट हो गई होगी। अब डायरेक्टली कह दिया जाएगा हाँ जनवरी में चले गए हैं, पता चले कि आप सब छोड़ छाड़ के रूम बच्चे घर चले जाएँ या फिर पढ़ाई छोड़ दें, तो आप जनवरी बीच में मान के चलिए। अब आपको बहुत बोनस टाइम मिल गया है। अब बोर्ड के बारे में आप जानते ही हैं, कुछ बताने की आपको जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं उत्तर पुस्तिकाओं की दोबारा जाँच से छात्रों के काम, काम लटक गए हैं। जिन छात्रों ने पुनर्मूल्यांकन भरा था उनके सभी विषयों के परिणाम रुके हुए हैं।
और इसके चलते प्रदेश भर के कई हज़ार छात्रों के रिजल्ट रुक गए हैं। इससे नौकरी और आगे की पढ़ाई इंतजार कर रहे छात्र भी फंस गए, मतलब कि जिन बच्चों जो बच्चे पास आउट हो गए हैं उनके सामने अनेकों प्रकार की समस्या आ रही है। तो ये सारी चीज़ आपको बताने की जरूरत नहीं है, इसको मैं टेलीग्राम पर भी सेंड कर दूंगा। आशा करता हूँ कि ये चीज़ आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। एग्जाम की स्थिति आपके अभी क्लियर नहीं है, बोर्ड में भी क्लियर नहीं है, लेकिन आप इतना मान के चलिए कि जनवरी के बीच में होने वाले हैं। इसके अलावा जो आपका रीचेक का रिजल्ट है उसकी स्थिति अभी पूरी तरीके से क्लियर नहीं है कि दो दिन में आएगा कि पाँच दिन में आएगा कि दस दिन में आएगा। जैसे ही कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन आती है Uttar Pradesh polytechnic YouTube channel के माध्यम से आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। यहाँ से केवल आपको यूपी स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग ही जानकारी मिलेगी। तो आशा करता हूँ कि ये चीज़ें आप समझ रहे होंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, इजाज़त दीजिए, धन्यवाद, thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।